किया अक्सर आपके घर में चावल बच जाता है और आप उसको फेक देते हैं तो इससे आपका पैसा और मेहनत दोनों ही परबाद होता है तो आज का मेरे ये वीडियो देखने के बाद आप बचे वे चावल को बिल्कुल भी नहीं फेकेंगे इस रेसिपी में हम बचे वे चावल का इस्तेमाल करेंगे साथी कुछ ऐसी चीजों का इस्तेमाल करेंगे जिसे ये चावल काफी इंट्रेस्टिंग लगेगा तो वीडि तो यहां चावल में हम दो अंडा मिलाएंगे तो यहां मैंने बत्तक का अंडा लिया है आप चाहे तो पॉल्डरी मुर्गी का अंडा भी ले सकते हैं तो इसे हम यहां चावल में डाल देंगे तो यहां 2 कटोरी के इतना मेने चावल लिया था दूश्में मैं दो अंडा डाल रहे हूं है । यहां एक चमच के इतना नमक डालेंगे इसे हम ठोड़ा तीख़ा तीखा बनाएंगे इसलिए आधा चमच के इतना हम लाल म्यची का पाउडर डालें तब इसको अच्छी तरह से मिला देना है अब चावल को भी इसमें मिक्स करते जाए तो यहां चावल को अंडे के साथ हमने अच्छी तरह से मिला लिया है तो अब हम इसको साइड में रख देंगे तो यहां हम 200 gram के इतना bonless chicken लेंगे इसमें कोई भी अभी healthy वगेरा नहीं डालना है सिर्पिस में हम नमक ही मिलाएंगे और इसको जैसा नॉर्मल चिकन को fry किया जाता है उस तरह से इसको fry कर लेंगे कढ़ाई गरम करके हम 3-4 चमच जादा तेल नहीं डालना है आप जाहें सरसो तेल भी डाल सकतें या फिर आप अगर कोई और तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते है तो तेल गरम हो चुका है तो अब जो नमक मिला के हमने chicken रखा हुआ है उसे हम इसमें भून लेंगे तो चिकन को भुनने में यहां 3-4 मिनट ही समय लगेगा, ज्यादा टाइम बीस में नहीं रगेगा क्योंकि यह पॉल्ट्री चिकन है, तो यहां आप एक चीज का ध्यान दे कि चिकन के पीसेस को ज्यादा बड़ा नहीं रखना है, इसे यह जल्दी बॉयल भी हो जाएगा और पांच मिनट के बाद हम इसे उठाकर प्लेट में रख लेंगे, पैन गरम हो गया है, तो अब हम इसमें 50 ml के इतना सरसो का तेल डालेंगे, तो इसमें थोड़ा ज्यादा ही तेल डालना है, क्योंकि इसमें हम चावल को भी बनाएंगे और सबची भी एड़ करेंगे, तेल गरम हो जाने पर इसमें एक मिर्ची और एक कटा प्याज डालना है, जब प्याज सुनहरा हो जाए, तब इसमें हम आधा टुकडा कटा हुआ सिमला मिर्च डालेंगे, एक कटा हुआ टमाटर, इसमें डाल देंगे, कुछ छिले जुए मतर, आप चाहे पर इसमें और भी अब सब्जीयों के हिसाब से एक बार नमक डालना है, इसमें अच्छी तरह से मिला दे, एक मिनट सारी सब्जियां भूनने के बाद इसमें हम दो से तीन चमच टोमेटो सोस डालेंगे, इसे मिला देना है, तो मेटो सोस डालने के बाद जो अंडिव के साथ हमने चावल को मिलाके रखाए, उसे इसमें डाल देंगे, अब इसको शब्जी में अच्छी तरह से मिला देना, थोड़ी देर बाद इसे फिर से उलट पलट करते रहे, तो बीच बीच में इसे उलट ताकि अंडा कच्चा ना रहे तो फ्रेंस ये बहुत ही कमाल की रेसिपी है इसमें अंडा भी है चिकन भी है सर्दियों में ये अक्सर सरीर को गरम भी रखता है और खाने में काफी स्वाधिश्च लगता है तो आप यहां एक बात का ध्यान जरूर रखें कि देखें अंडा बिल्कुल भी कच्चा ना रहे तब तक इसे यहां उलट पलट के पकाते रहना है तो यहां इसे पकाने में लगभग 10 मिनट का टाइम आपको लगेगा है तो देखिए फ्रेंस यहां जब सब अंडा फ्राई हो जाएगा तो यह आपस में चिपकेगा नहीं और देखिए आ काफी स्वाधिस्ट लगेगा आप इसको चाहे तो बच्चों को टीफीन में भी दे सकते हैं यह बहुत ही जल्दी बन कर तैयार हो जाता है और काफी हेल्दी भी है आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले मैं अप आज की वीडियो में इतना ही इसी तरह की और एक इंट्रेस्टिंग सी रेसिपी लेकर मैं फिर आऊंगी तब तक स्वस्तरे मस्तरे